साधारण खाने को टेस्टी बना सकती हैं और आपकी किचन को स्पेशल। तो आइए जानते हैं best cooking tips. Best cooking tips. Tips number one, पराठे को टेस्टी बनाने के लिए आटे में उबला आलू कद्दूकस करके मिला लें, इससे पराठा टेस्टी बनेगा। टिप नंबर दो, पराठे अगर ऑयल या घी की जगह बटर से सेके जाए तो अधिक टेस्टी बनते हैं। टिप नंबर थ्री, ग्रेवी को गाढ़ा करने के लिए आप सत्तू मिला लें, इससे ग्रेवी तो गाढ़ी होगी साथ ही टेस्टी भी हो जाएगी। टिप नंबर फोर, पकौड़े बनाते समय अगर उसमें घोल में एक चम्मच अरारोट पाउडर और थोड़ा सा गर्म ऑयल मिला जाए तो पकौड़े अधिक कुरकुरे और टेस्टी बनते हैं। टिप नंबर फाइव, पकौड़े सर्व करते समय इन पर चाट मसाला छिड़के, इससे अधिक टेस्टी लगते हैं। आज हम आपको कुछ ऐसी चटनियों के बारे में बता रहे हैं जिसके बारे में शायद आपने सुना भी नहीं होगा। आइए जानें कौन सी है ये चटनियाँ। पहला, नारियल और धनिया की चटनी। सामग्री: नारियल, कच्चा नारियल कटा हुआ एक कप, हरा धनिया आधा कप, हरी मिर्च दो से तीन, लहसुन की कली छः से सात, कढ़ी पत्ते आठ से दस, राई एक चम्मच, नमक स्वाद अनुसार, ऑयल आवश्यकता अनुसार। बनाने का तरीका: नारियल, हरा धनिया, हरी मिर्च और लहसुन को एक साथ मिक्सर में पीस लें। फिर इसमें स्वाद अनुसार नमक मिलाएँ। अब कढ़ाई में एक टेबलस्पून तेल गर्म करके राई, कढ़ी पत्ता और एक सूखी लाल मिर्च का तड़का लगाएँ। जब राई चटकने लगे तो चटनी डालकर गैस बंद कर दें। ये चटनी इडली और डोसे के साथ बहुत टेस्टी लगती है। आइए जानते हैं दूसरी चटनी, टमाटर प्याज की चटनी। सामग्री: चार टमाटर कटे हुए, तीन प्याज कटे हुए, दो से तीन हरी मिर्च कटी हुई, एक छोटी चम्मच राई, स्वाद अनुसार नमक, आवश्यकता अनुसार तेल। बनाने का तरीका: कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डालकर प्याज और हरी मिर्च डालकर दो मिनट भूनें। फिर टमाटर डालकर दो से तीन मिनट भूनें। आँच से उतारकर ठंडा कर लें। फिर मिक्सर में पीस लें। अब कढ़ाई में एक चम्मच तेल गर्म करके राई डालें। जब राई तड़कने लगे तो चटनी और नमक डालकर मिक्स करें। थोड़ा उबल जाने पर आँच से उतार लें। आपकी चटनी तैयार है। आइए तीसरी चटनी, मूंगफली और टमाटर की चटनी। आधा कप मूंगफली भूनकर छिलका निकाली हुई, दो टमाटर कटे हुए, दो से तीन हरी मिर्च, छः से सात लहसुन कलियाँ, आधा कप हरा धनिया, स्वाद अनुसार नमक। बनाने का तरीका, सभी सामग्री को मिलाकर मिक्सर में पीस लें। अंदाज़ा अनुसार पानी डालकर पीसें। आप चाहें तो इसमें राई का तड़का लगाकर ऊपर से डाल सकती हैं। ये चटनी ढोकला और रवा डोसा के साथ टेस्टी लगती है। इसमें से आपकी फेवरेट चटनी कौन सी है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।